हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है कृष्णा, स्वागत है आपका FRIENDS@PREPARATION YouTube channel पर। इस वीडियो में हम Class 4 EVS का प्रीवियस ईयर का Periodic Test 1 का Question Paper डिस्कस करेंगे। अभी आपके PT 1 exam स्टार्ट होने वाले हैं, तो इस वीडियो को आप देख सकते हैं, इसे यूज कर सकते हैं अपने PT 1 एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए। ध्यान रहे ये प्रीवियस ईयर का पेपर है, तो इसका मतलब ये नहीं कि सारा का सारा Question Paper as it is आएगा, बल्कि Question Paper किस टाइप का होगा ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। और कुछ क्वेश्चंस हो सकते हैं रिपीट भी हो जाए, तो उसकी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं घर पे बैठ के। मैं तो ये कहूंगा जितने भी क्वेश्चन है उन सब की आंसर राइटिंग की आप प्रैक्टिस कर लीजिए, ताकि आप एग्जाम जब देने जाए आप कॉन्फिडेंट फील करें और आप अच्छा एग्जाम लिख कर आए और आपको अच्छे मार्क्स मिल सके। तो जैसे आप ये देख पा रहे हैं स्क्रीन पर, ये आपके सामने Question Paper है Class 4 EVS का। तो ये फ्रंट पेज है आपके Question Paper का, जिसमें मेंशन किया जाएगा ये Periodic Test 1 का Question Paper है। उसके बाद ये सब्जेक्ट मेंशन किया जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे डेट फिल करने के लिए Question Paper में बोला जाता है। जो भी आपका नाम है आप यहाँ नाम लिख लेंगे, जिस सेक्शन में आप पढ़ते हैं उस सेक्शन को फिल कर लेंगे और क्लास में जो भी आपका रोल नंबर है उसे फिल कर लेंगे। बेसिकली आपके EVS के Question Paper को 3 पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। फर्स्ट पार्ट होता है आपका ऑब्जर्वेशन एंड रिपोर्टिंग का, सेकंड पार्ट होता है आपका आइडेंटिफिकेशन एंड क्लासिफिकेशन का, और उसके बाद थर्ड पार्ट आपके इस Question Paper का होता है डिस्कवरी ऑफ फैक्ट्स का। ठीक है, उसके बाद जो भी आपके टीचर्स होते हैं जो एग्जाम में ड्यूटी दे रहे हैं यहाँ पे वो सिग्नेचर कर देते हैं, और जो भी आपके पेपर चेक कर रहे होते हैं वो आपके यहाँ पे सिग्नेचर कर देते हैं जब आप एग्जाम कंप्लीट कर लेते हो बाद में जब सबमिट करने के बाद। और फाइनली लास्ट में जो भी आपका मार्क्स होता है उसको जो चेक किया जाता है, टोटल किया जाता है, वो करेक्ट है तो वो जो भी टीचर चेक करते हैं उसके सिग्नेचर हो जाते हैं। तो ये सब आपका काम नहीं है, ये सब आपके टीचर्स करेंगे। आपका बस ये काम है, आपको अच्छे से आंसर्स को लिखना है। चलिए अब देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। तो सबसे पहले जैसे मैंने आपको बताया था कि ऑब्जर्वेशन वाला पार्ट सबसे पहले स्टार्ट होता है और इसके अंदर आपको कुछ पिक्चर्स शो किए जाएंगे। जैसे ये 6 पिक्चर्स आपको यहाँ शो किए जा रहे हैं और हर एक पिक्चर्स के आपको 1 मार्क्स दिए जाएंगे। आपको पिक्चर को अच्छे से ऑब्जर्व करना है और उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चंस का आंसर करना है। जैसे यहाँ मेंशन भी किया गया है कि look at the pictures and fill in right words, यानी आपको पिक्चर्स को देखना है, उसके अकॉर्डिंग फिर राइट वर्ड में आपको आंसर लिखना है। जैसे इसका फर्स्ट पार्ट देखिए, A dash ears like a fan, क्योंकि इसके ईयर जो होते हैं वो फैन की तरह होते हैं। तो आप पिक्चर देख करके इसे अच्छे से आइडेंटिफाई कर पा रहे हो कि ये एलिफेंट है, तो आप अपने आंसर में लिख सकते हो कि ये एलिफेंट है, तो आप यहाँ पे अपने आंसर में लिख लोगे एलिफेंट। उसके बाद गोइंग टू स्कूल चैप्टर जो आपने पढ़ा था उसके अंदर इस पिक्चर को आपने जरूर देखा होगा। ये जो स्ट्रक्चर आपको गिवन है क्वेश्चन में ये मेंशन किया गया है कि arrange the jumble letter and write the name of the structure. ये जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है जिसे हम ट्रोली बोल सकते हैं, ठीक है, उसकी स्पेलिंग भी आपको दे रखी है, बट ये जंबल लेटर्स में है, यानी कि आपको इसे करेक्ट करके यहाँ पे लिख देना है। उसके बाद नेक्स्ट आप ये देख पा रहे हो एक पिक्चर अगेन आपको डिस्प्ले किया जा रहा है और इस पिक्चर में होली खेलते हुए कुछ लोग दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, तो होली बेसिकली ये, ये जो पिक्चर है ये मथुरा की है। तो आप यहाँ पे प्लेस के बारे में पूछा जा रहा है कि where do the people in this पिक्चर लीव, तो उस प्लेस का नाम यानी मथुरा आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं। इसके बाद कुछ और पिक्चर भी आपको शो किया जा रहा है। आपने जो चैप्टर पढ़ा था ओमनास जर्नी, उसके अंदर आपने रेलवे स्टेशन वगैरह के बारे में पढ़ा था। और जैसे ही क्वेश्चन है name this worker found in a railway station, railway station पे आपने कूली जरूर देखा होगा जो हमारे लगेज को कैरी करता है, तो आप उसका आंसर यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं कूली लिख करके। उसके बाद मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन में आपने बहुत सारी चीजें आपने पढ़ी है, ठीक है, कि जैसे road transportation, water transportation, air transportation. तो जो ये वाटर ट्रांसपोर्टेशन है, ये जो पिक्चर आपको डिस्प्ले किया जा रहा है, इस पिक्चर को आपको आइडेंटिफाई करना है और यहाँ पे उसका नाम लिख देना है। उसके बाद लास्ट है क्वेश्चन नंबर वन के अंदर ये सिक्स पार्ट कि आपको यहाँ पे एक व्हीकल गिवन है और ये जो व्हीकल है बेसिकली डीजल पे चलता है, तो इस व्हीकल का आपको यहाँ पे नाम लिख देना है। तो इस तरीके से आपको कुछ पिक्चर्स आपकी एनसीईआरटी बुक से ही, यानी कि जो आपकी Looking Around की बुक है उस बुक से ही आपको पिक्चर्स दिए जाएंगे। उस पिक्चर को आपको देखना है और देखने के बाद अपने आंसर को लिख लेना है। इसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर सेकंड। यहाँ पे आपको पिक्चर्स नहीं गिवन है बल्कि आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। Which are the some other insects that lives on together in a group. जैसे हनी बी है या और इसके अलावा चींटियां जो होती है एंट, ये ऐसे इंसेक्ट्स होते हैं जो कि ग्रुप में रहते हैं, तो उनके नाम आप लिख देंगे। टू का मतलब यहाँ पे ये टू मार्क्स का क्वेश्चन है कि वन मार्क्स का आपका, जैसे आपने फर्स्ट ग्रुप लिख दिया तो उसका नाम मार्क्स मिल गए, फिर सेकंड ग्रुप आपने लिख दिया तो उसके नाम आपके मार्क्स मिल जाएंगे आपको। उसके बाद इसमें सेकंड पार्ट में आपसे पूछा जा रहा है what did Omna see at rail at level crossing. Level crossing जैसे वो ट्रेन की जर्नी कर रही थी तो लेवल क्रॉसिंग पे उसे बहुत सारी चीजें दिखाई देती है। जो भी चीजें दिखाई देती हैं उसे आप टू सेंटेंसेस में अपने आंसर को लिखोगे, क्योंकि ये टू मार्क्स का क्वेश्चन है, इट मीन्स आपको टू सेंटेंस आपको लिखने होंगे। तो इस तरीके से आपका ये जो कंप्लीट पोर्शन है आपका ऑब्जर्वेशन रिपोर्टिंग का कंप्लीट हो जाएगा। तो इस टाइप के क्वेश्चंस आपके लिए फ्रेम किए जाएंगे, तो आप इनके अच्छे से आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस जरूर करिए। इसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए आइडेंटिफिकेशन, और इसके अंदर भी आपकी जो एनसीईआरटी बुक है उसमें जो पीछे आप क्वेश्चन आंसर की प्रैक्टिस करते हैं, होमवर्क करते हैं, क्लास वर्क करते हैं, वहीं से आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। जैसे ये क्वेश्चन है मैच द फॉलोइंग, इसमें आपको कॉलम ए और कॉलम बी गिवन है और इसके अंदर आप देख सकते हैं फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, यानी कि फोर पार्ट्स आपको गिवन है और उसके according A B C D आपको यहाँ कॉलम बी में गिवन है। आप जितने करेक्ट मैचिंग करेंगे उसके हिसाब से आपको मार्क्स मिल जाएगा। जैसे ये there was darkness in the rain in the ray rain when it was passing a dash. तो जब भी डैश का मतलब यहाँ पे जो होगा यहाँ आपको आपको चूज करना है और उसके अकॉर्डिंग अपना आंसर लिख लेना है। और इसी तरह जैसे नेक्स्ट देख सकते हो names of the passenger travelling in a train can be seen on dash. जैसे हम रेलवे की जर्नी करते हैं, ट्रेन जर्नी करते हैं, तो हमारा एक चार्ट बनता है, उस चार्ट के अंदर हमारा नाम होता है, डिटेल होता है, तो वो किस चीज के ऊपर होता है ये आपको मैच करना है। तो जैसे एक तो मैं आपको बता रहा हूं कि रिजर्वेशन चार्ट है, ठीक है, इसी तरह से बाकी भी आपको इस तरह आइडेंटिफाई करना है और मैच करना है। जितने करेक्ट मैच करोगे उसके अकॉर्डिंग आपको मार्क्स मिलेंगे। सपोज कर लो अगर आपने चारों ही करेक्ट मैच कर दिए तो फोर मल्टीप्लाई बाई वन यानी कि आपको पूरे फोर मार्क्स मिल जाएंगे।
इसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ। और फोर्थ क्वेश्चन आपके कुछ इस टाइप का हो सकता है कि आपको किसी चीज के बारे में दे दिया जाए और उसके बाद में आपको सेंटेंसेस लिख करके अपने आंसर लिखने होंगे। जैसे ये क्वेश्चन है कि why are the following animal hunt by man, कि जो हम ह्यूमन बीइंग हैं, हम इंसान जो हैं, हम लोग टाइगर को क्यों किल करते हैं, इसका हंट क्यों करते हैं और एलिफेंट को क्यों मारते हैं, इसके पीछे आपको रीजन लिखना है एक सेंटेंस में। बेसिकली टाइगर की जो स्किन होती है इसके लिए इसे हंट किया जाता है, और एलिफेंट की बात करें तो इसके जो दांत होते हैं भाई वो बहुत स्पेशल होते हैं, तो उसके लिए इसे मार दिया जाता है। तो हंटिंग का जो पर्पस है वो पर्पस आप वन वन सेंटेंस में लिख सकते हो। एलिफेंट के लिए अलग लिखोगे, टाइगर के लिए अलग लिखोगे, जब जाके आपको टू मार्क्स मिल जाएंगे, यानी कि टू सेंटेंस लिखोगे तो टू मार्क्स मिल जाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट देखो इसका क्वेश्चन नंबर फोर का बी पार्ट। बी पार्ट में आपको एक टेबल गिवन है और टेबल के बाद क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि write materials used in making. अब देखो जैसे फर्स्ट है सीमेंट ब्रिज और सेकंड है आपके पास बैम्बू ब्रिज। तो इसमें सीमेंट ब्रिज के अंदर जो मटेरियल यूज होता है वो आपको मेंशन करना है, और जो बैम्बू ब्रिज में जो मटेरियल यूज होता है वो आपको मेंशन करना है। बेसिकली बैम्बू ब्रिज में आप कह सकते हो कि सर बैम्बू यूज होता है, तो देखो ये अगर आप पढ़ के भी नहीं गए हो तब भी अपना आंसर लिख सकते हो। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन के अंदर ही आपको हिंट मिल गया। और इसके अलावा जो वुड वगैरह होती है उनका इस्तेमाल होता है, तो आप लिख सकते हो फर्दर कि जो ट्री के जो पार्ट्स होते हैं, वुड लकड़ी वगैरह होता है, इसका इस्तेमाल करके बैम्बू ब्रिज को बनाया जाता है। सीमेंट ब्रिज के बारे में आप सीमेंट तो मेंशन करोगे, इसके अलावा ब्रिक भी यूज होता है, ब्रिक भी मेंशन कर सकते हो। ठीक है, तो इस तरह से जब आप पूरा कंप्लीट कर लोगे तो आपको ये टू मार्क्स मिल जाएंगे। वन टू का मतलब है कि यहाँ पे सीमेंट से रिलेटेड जो फर्स्ट मटेरियल है वो लिखोगे और उसके बाद जो सेकंड मटेरियल है वो भी मेंशन करोगे। अच्छा, अब इसके बाद मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, यानी इसके बाद सी पार्ट की तरफ। जैसे यहाँ पे मेंशन किया जा रहा है ड्रॉ द फॉलोइंग एनिमल्स। अब यहाँ पे जो आपको इंस्ट्रक्शन गिवन है उस इंस्ट्रक्शन के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे ड्रॉइंग करनी है, अपनी मर्जी से नहीं करना है कि कुछ भी बना लोगे। तो जैसे यहाँ पे है कि animal that has hair on its body, कि कौन से एनिमल होते हैं जिसकी बॉडी पे हेयर होते हैं, उस एनिमल को आपको ड्रॉ करना है। जैसे लायन भी देखा होगा कि लायन की बॉडी पे भी हेयर होते हैं, ठीक है, बहुत दाढ़ी वाड़ी जैसी लगती है। और भी बहुत सारे ऐसे एलिफेंट होते हैं जिसकी बॉडी पे हेयर हो, उसे आप यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं। उसका नेक्स्ट है कि animal that has feather on its body, feather यानी जो उसके पंख होते हैं, तो किसी भी बर्ड को आप यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हो अपने इस आंसर में। तो जब आप दोनों ड्राइंग कर लेंगे तो आपको ये टू मार्क्स हो जाएगा। हाँ, कलर चाहो तो आप कर भी सकते हो और नहीं भी करोगे तो उसके कोई मार्क्स आपके कटेंगे नहीं। अगर आपके पास टाइम है तो आप कलर जरूर फिल करिए, अगर आपके पास एग्जाम में टाइम नहीं होता है तो सिंपली आप ड्रॉ करके भी छोड़ सकते हो, ठीक है। लेकिन सबसे पहले आप पूरा आंसर राइटिंग करिए, ड्राइंग करने के बाद कलर करने वाला काम आप एंड के लिए छोड़ सकते हैं, ठीक है। पहले एक बार स्ट्रक्चर ड्रॉ कर दो और फाइनली लास्ट में आप इसकी कलर फिल विल कर सकते हो।
उसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर फाइव, और यहाँ पे देखो ये और लिखा हुआ है, और का मतलब है कि आपको यहाँ पे टू चॉइसेस गिवन है, either you have to write this on, on this topic और you can write on this topic. तो जैसे क्वेश्चन है write five sentences about any Indian state, और सेकंड ऑप्शन है आपके पास खिड़जी टिरी। तो ये जो दो ऑप्शन है आपके पास, इन दोनों में से किसी के बारे में आप लिख सकते हो। बेसिकली यहाँ पे आपको फाइव सेंटेंसेस लिखना है। अगर आपके फाइव के फाइव सेंटेंस करेक्ट है तो फाइव मल्टीप्लाई बाय वन यानी कि पूरे फाइव मार्क्स आपको मिल जाएंगे। ठीक, तो इस तरीके से आप इस Question Paper में ये जो सेकंड पार्ट है इसे आप कंप्लीट कर सकते हो। इसके बाद लास्ट पार्ट है आपके Question Paper के अंदर डिस्कवरी ऑफ फैक्ट्स, और उसके अंदर किस टाइप के क्वेश्चन फ्रेम किए जाएंगे अब हम उसे डिस्कस करते हैं। जैसे आप क्वेश्चन नंबर सिक्स देख रहे हैं, pick the right word from the box and complete the sentence. अब ये जो वर्ड्स आपको गिवन है इन वर्ड्स को आपको यूज करना है, और ये जो आपके पास सेंटेंसेस गिवन है सिक्स सेंटेंस आप देख पा रहे हो यहाँ पर, इसे यहाँ पे सिक्स सेंटेंस इनको आपको फिल करना है, इसे कंप्लीट करना है। और ये सिक्स सेंटेंस में जो फर्स्ट वन टू थ्री फोर है यहाँ तो ब्लैंक फिल करना है, ठीक है, जो कि आप यहाँ से पिक कर सकते हैं। और उसके बाद जो फिफ्थ और सिक्स है इसके लिए बेसिकली आपके पास यहाँ पे ऑप्शंस गिवन है, इन ऑप्शंस को आप यूज करके इसे फिल कर सकते हो। तो पहले जो फोर, फर्स्ट फोर है उसे फिल करोगे कि elephant live in dash, elephant कहाँ रहते हैं उसके बारे में लिख सकते हो। A tiger has dash on its body, तो टाइगर की बॉडी पे क्या होता है, स्ट्रिप्स होते हैं, तो आप ये मेंशन कर सकते हो। और एलिफेंट कहाँ रहते हैं, तो हर्ड में रहते हैं, झुंड में रहते हैं, आप ये मेंशन कर सकते हो। People love to dance and sing at dash ceremony, एक सेरेमनी होती है जिसके अंदर सब लोग डांस करना पसंद करते हैं, सिंग गाना गाना पसंद करते हैं, अब आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। अब उसके बाद नेक्स्ट बोला जा रहा है dash is in the state of Kerala, तो जैसे आपको ये कोझिकोडे, कोझिकोडे एक प्लेस है केरला के अंदर, तो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो अपने आंसर में। देखो बच्चों, जब भी ये क्वेश्चन होगा इस टाइप के क्वेश्चन आपको, आपको पूरा कंप्लीट सेंटेंस लिखना है। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, डायरेक्ट आंसर आंसर लिख के चले जाते हैं, ऐसा मत करना, पूरे मार्क्स आपको नहीं मिलेंगे। इस चीज का ध्यान रखना, पूरा सेंटेंस लिखना और जो भी आपके पास ये ब्लैंक में फिल करना है इसे फिल भी करोगे आप। अब इसके बाद जैसे फिफ्थ और सिक्स्थ देखो, यहाँ पे क्वेश्चन है कि honey bee suck dash from the flower, तो हनी बी क्या करते हैं, जो नेक्टर्स होते हैं फ्लावर के, ठीक है, उसमें उसमें चूसते हैं, उसमें से वो अपने लिए रस वगैरह निकालते हैं और जो अपने लिए हनी वगैरह क्रिएट करते हैं। तो आप ये नेक्टर यहाँ पे फिल कर सकते हो, या टिक लगा के काम नहीं चलेगा, आपको ये सेंटेंस भी लिखना पड़ेगा। उसके बाद नेक्स्ट है कि every child has right to education up to class dash, तो क्लास एट तक बच्चों को सभी के लिए है कि राइट टू एजुकेशन, उसे पढ़ाई करनी ही करनी पड़ेगी, ये मैंडेटरी है और ये फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन है, यानी सबको मिलेगी एजुकेशन। तो आप यहाँ पे इसमें टिक भी लगा सकते हो, टिक लगा करके, लेकिन हाँ मैं तो ये कहूंगा कि आप सेंटेंस में अपने आंसर को जरूर लिखिए। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन नंबर सिक्स कंप्लीट कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर सेवन और क्वेश्चन नंबर एट, इसमें आपको आंसर राइटिंग करना है। और यहाँ पे देखो दोनों के अंदर आपको two marks two marks mention किया गया है। इसका मतलब ये है कि दोनों ही क्वेश्चन में आप क्या करेंगे कि टू टू सेंटेंस तो आपको एटलीस्ट लिखना होगा। जैसे देखो seven question, Anita got 12 kilogram of honey from one box of bees, how much money would she get from 20 box. अब देखो इस क्वेश्चन के अंदर आपको जैसे मैथ्स में अंदर करते हो ना, सोल्यूशन करते हो, क्वेश्चन को सॉल्व करते हो, उस तरह से इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे क्वेश्चन है कि Anita got 12 kilogram of honey from one box, कि वन बॉक्स से अगर मैं बात करूं, वन बॉक्स से 12 केजी ये हनी कलेक्ट कर ले रही है, तो आपसे 20 बॉक्स के बारे में पूछा जा रहा है। तो 20 बॉक्स के लिए आप क्या करोगे, 20 को मल्टीप्लाई करोगे 12 से और अपना आंसर निकाल लोगे। तो जब आप इसे मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है, अगर चाहो तो यहाँ पे आप दिखा भी सकते हो कि 20 को ऐसे 12 से मल्टीप्लाई करोगे, पहले 2 से मल्टीप्लाई कर लोगे, फिर 1 से मल्टीप्लाई करोगे, तो आपके पास ये 240 आ जाएगा। तो प्रॉपर इस कैलकुलेशन को आप करके दिखाएंगे और करके ही अपना आंसर करेंगे। तो पहले सेंटेंस में आप लिखेंगे कि quantity of honey collected from one box that is equal to 12 kilogram, और उसके बाद quantity of honey collected from 20 boxes that is equal to 20 multiply by 12 and further your answer is 240 kilogram. तो आप मेंशन कर सकते हैं। केजी शॉर्ट फॉर्म होती है किलोग्राम की, आप पूरा भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट है question number 8, write two traffic rule that we follow, we should follow. अब देखो ट्रैफिक रूल्स के बारे में क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो जैसे आपको ग्रीन लाइट दिखती है, ग्रीन लाइट की मीनिंग क्या होता है, गो होती है, तो आप लिख सकते हो meaning of green light is go, ठीक है। और फिर उसके बाद रेड लाइट आप देखते हो, तो रेड लाइट की मीनिंग क्या होती है, stop. Whenever we have we see the red light it means we have to stop at that place. जो भी रेड लाइट होती है, ट्रैफिक लाइट्स होती है, तो वहां पे हमें रुकना होता है, ये मीनिंग कर सकते हो। और जैसे जेब्रा क्रॉसिंग के पास ही हमें रोड क्रॉस करना चाहिए, तो ये जो कुछ रूल्स हैं ट्रैफिक रूल्स, ये आपको मेंशन करने हैं। क्वेश्चन में ये नहीं बोला जाएगा कई बार कि आपको कितने सेंटेंस लिखने, कितने रूल्स लिखने हैं। जैसे यहाँ तो मेंशन किया जा रहा है 2 है, बट कई बार मेंशन नहीं किया जाएगा। तो आप क्या करोगे, Question Paper के ऊपर मार्क्स देखोगे कि ये क्वेश्चन कितने मार्क्स का है। अगर 2 मार्क्स का है it means you have to write 2 rules. अगर ये 3 मार्क्स का है तो आप समझ गए होगे कि सर यहाँ पे 3 रूल्स लिखने हैं। अगर ये 4 मार्क्स का Question Paper में आया होता और यहाँ पे नंबर सेंटेंस नहीं मेंशन किया जाता तो आप क्या करोगे, 4 सेंटेंसेस लिख लोगे, ठीक है। तो इस तरह से आप अपना आंसर कंप्लीट कर सकते हो। और फाइनली लास्ट क्वेश्चन आपका मैप बेस्ड क्वेश्चन होने वाला है। मैप बेस्ड क्वेश्चन के अंदर आपको इंडिया का मैप दे दिया जाएगा और मैप देने के बाद आपको प्लेस मेंशन किया जाएगा कि these are the place and you have to fill these place on India's map, तो आपको फिल करना होगा। अब जैसे देखो ये वाला जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन के अंदर थोड़ा सा ट्रिकी बना दिया गया है। ये Question Paper थोड़ा सा टफ है। टफ इसलिए कि आपको इसमें डायरेक्ट आपको प्लेस मेंशन नहीं किया गया है, बट प्लेस के बारे में आपको हिंट गिवन है। उस हिंट को यूज करके आपको पहले प्लेस आइडेंटिफाई करना है और उसके बाद फिल करना है। बेसिकली अगर आपने चैप्टर्स अच्छे से पढ़ा है आपने, तो आप इस क्वेश्चन को कर पाओगे। तो जैसे देखो फर्स्ट प्लेस के बारे में मेंशन किया जा रहा है क्वेश्चन के अंदर कि पहले ये क्वेश्चन की स्टेटमेंट है, mark the following On map of India, जैसे state in which Omna live. अब देखो ओमना की जर्नी वाला आपने चैप्टर पढ़ा था कि ओमना गुजरात से जर्नी स्टार्ट करके वो केरला गई थी, ठीक है। तो प्लेस के बारे में पूछा जा रहा है किस जगह पे ओमना रहती है। तो देखो वैसे तो बेसिकली इसका आंसर क्या गुजरात है, लेकिन अगर आपको पता होगा तभी तो आप गुजरात फिल करोगे। इट मीन्स ये है कि आपको सारे चैप्टर्स कंप्लीट करने हैं, उसके बाद ही आप इस क्वेश्चन को आंसर कर पाओगे और एग्जाम में भी अच्छा स्कोर कर पाओगे। तो अगर आपको ये स्टोरी अच्छे से क्लियर है तो आप बता सकते हो। उसका नेक्स्ट है state of Omna's grandmother. अब ओमना की जो ग्रैंड मदर है वो कहाँ रहती थी? तो आपने अगर स्टोरी अच्छे से पढ़ा है तो आपको मालूम है कि वो केरला में रहती थी। तो केरला डायरेक्ट क्वेश्चन में नहीं मेंशन किया गया है, बट आपको फिल करने के लिए बोला जा रहा है। तो ये जो प्लेस आपको मेंशन किया जा रहा है ये केरला है। स्टोरी आपने पढ़ा है तो आप इसके आंसर में लिख भी सकते हैं और फिल कर सकते हो। उसके बाद अब आपने अमृता की स्टोरी पढ़ी है, आपने अनीता और हनी बी वाली भी स्टोरी आपने पढ़ी है। तो जैसे अमृता की स्टोरी बेसिकली राजस्थान की थी, ठीक है, तो वो खेजड़ी विलेज के बारे में भी हमने पढ़ा था, तो वो ये राजस्थान स्टेट है, तो आप फिल कर सकते हो। अब अनीता एंड हनी बी ये बिहार की स्टोरी थी, ठीक है, तो आप यहाँ फिल कर सकते हो, ये बिहार स्टेट है। लेकिन Question Paper में आपको बिहार नहीं मेंशन किया गया है, इस चीज का ध्यान रखना, यानी आपको सारे चैप्टर्स अच्छे से रिवाइज करना है। उसके बाद लास्ट है a small state which Omna saw as green and full of river, lake and beaches. एक छोटा सा स्टेट जब वो जर्नी कर रही थी तब उसने देखा था। तो देखो बेसिकली महाराष्ट्र के पास एक स्टेट आता है गोवा, ठीक है, गोवा जिसे स्टेट भी कह सकते हो, यूनियन टेरिटरी भी बोल सकते हो। बेसिकली ये यूनियन टेरिटरी है, छोटा सा स्टेट है हमारी कंट्री के अंदर, जिसके अंदर जब वो ट्रेवल कर रही थी तो उसने वहां पे बहुत अच्छी ग्रीनरी देखी थी, बहुत सारे रिवर देखे थे, लेक देखे थे। उस स्टेट के बारे में आपको मेंशन करना है इस, इस मैप के अंदर। देखो यहाँ पे गोवा मेंशन नहीं किया गया, बट गोवा कैसे आप आइडेंटिफाई करोगे उसके लिए आपको क्वेश्चन फ्रेम किया गया आपके लिए। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है, आपको सारे चैप्टर्स कंप्लीट करने। देखो अगर आपने सारे चैप्टर अच्छे से कंप्लीट नहीं किए तो आप अपने आंसर राइटिंग अच्छे से नहीं कर पाओगे। तो मैंने डिस्क्रिप्शन में Class 4 EVS के प्लेलिस्ट की लिंक दे रखा है, और इसके अलावा मैंने PT 1 Question Paper के जो अदर सब्जेक्ट के क्वेश्चन पेपर्स हैं, यानी कि जो पूरा कंप्लीट Question Paper की जो सीरीज मैंने अपलोड कर रखी है वीडियोस की, उसका भी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो उनको आप देख करके इन सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी कर सकते हो। तो जरूर देखना और मुझे कमेंट करके जरूर बताओ कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। ऐसी और वीडियो अगर आप देखना चाहते हो तो नीचे कमेंट में लिख करके जरूर बताना। क्लास, सब्जेक्ट अगर आप मेंशन करोगे तो मेरे लिए थोड़ा हेल्प हो जाएगा, मुझे पता लग जाएगा कि आप कौन सी वीडियो देखना चाहते हो। तो कमेंट करके जरूर बताना वीडियो आपको कैसी लगी। वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों में से शेयर जरूर करना। चैनल पर नए हैं तो चैनल FRIENDS@PREPARATION को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि मैं आपके लिए न्यू वीडियो लेके आऊं तो आपको नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। ठीक है, आई होप आपने वीडियो को लाइक जरूर कर दिया होगा। ठीक है, चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहते हो या कोई सजेशन है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके मैसेज पे भी बता सकते हो कि आप नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे देखना चाहते हो, या कोई डाउट है, कुछ पूछना भी चाहते हो, वहां भी आप मेंशन कर सकते हो। मेरी आईडी है इंस्टाग्राम की at the rate mister Krishna Shah, जहां आप मुझे फॉलो जरूर करना। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.